पिछले लगभग दो सब्काह पहले लगभग दो सब्काह पहले भारत के वैज्ञानिकों ने पांच आणविक परिक्षण किये और ये जो पांच आणविक परिक्षण हुए जमीन के अंदर बहुत ही सफलता पूर्वक हुए तो सबसे पहले तो मैं आप सब की तरफ से उन सभी वैज्ञानिकों को बढ़ाई देना चाहता हूँ जिन्होंने ये पांच सफल आणविक परिक्षण करके भारत को अंतर राच्पी ये परिदर्ष्य में एक अच्छे स्थान पर ले जाकर ख़़ा किया है हमारे देश के वैज्ञानिकों ने ये जो पांच सफल आणविक परिक्षण किये इसके बाद की दुटना ये है हमें उपर आर्थिक पाबंदी लगा दी है और जापान ने भी लगा दी है अमरीका ने और जापान ने हमारे उपर आर्थिक पाबंदी क्यों लगाई है क्योंकि हमारे देश के वैग्यानिकों ने पाँच अनू विस्फोट किये है और ये पाँच अनू विस्फोट जब भारत के वैग्यानिकों ने किये तो अमरीका ने और जापान ने हमारे उपर पाबंदी लगा दी तो तकलीफ क्या है अमरीका को विसफोट हमने किये हमारे वग्यानिकों ने किये हमारी जमीन पर किये हमारे पहिसे से किये अमरीका को क्या तकलीफ है कि आप ने ये क्यों किया क्या तकलीफ है हम अपने पैसे से अपने घर में कुछ भी कर रहें तुम कौन होते हो यह कहने वाले कि तुम यह करो या मत करो और तकलीफ इसलिये भी जादा है मुझको कि जो अमरीका की सरकार हमको कह रही है कि हमने ये पांच अनु विस्फोट क्यों किये उस अमरीकी सरकार ने खुद 1047 अनु विस्फोट किये तो जब अमरीका ने खुद अब तक 1945 के साल से लेकर 1000 से जादा अनु विस्फोट कर लिये हैं वो अमरीका को ये कहने का अधिकार किसने दिया है कि भारत सरकार में ये क्यों किये पांच अनु विस्फोट और आपको मैं जानकरी देदू कि भारत के वैग्यानिकों ने अब तक कुल 6 अनु विस्फोट किये हैं एक 74 में किया था पांच अभी किये हैं और ये 6 के 6 अनु विस्फोट हमने जमीन के अंदर किये हमारे वैग्यानिक चाहते तो वो जमीन के ऊपर भी कर सके थे लेकिन नहीं किया क्योंकि जमीन के ऊपर अनुविस्पोट करने का नुकसान बहुत होता है। लोग मरते हैं उसमें, रैडियेशन फैलता है और सालों साल तक उसका नुकसान होता रहता है। तो इसलिए हमारे व्रग्यानिकों ने इस बात की बुद्धिमत्ता दिखाई, चतुराई दिखाई, कि वो जमीन के अंदर किये हैं पांचों के पांचों अनुविस्पोट, छटवां अनुविस्पोट जो 74 में किया था, वो भी जमीन के अंदर किया था, ताकि किसी का कोई नुकसान ना हो, और नुकसान हुआ भी नहीं है, क्या नुकसान हुआ है, पांच इसका मतलब क्या है हमारे देश के दो किसानों को इतनी बुद्धिमानी है कि वो ये कह रहे हैं कि घर की दीवार गिरेगी तो दुबारा बन जाएगी लेकिन राश्ट्र का सम्मान तो उचा हुआ है इतनी बुद्धिमानी हमारे देश के कुछ बड़े-बड़े बेवकूफ नेताओं को नहीं है जो कह रहे हैं कि गलब कमें पर परिक्षण किया है आप देखिए कि जो साधारन किसान इतना बुद्धिशाली है वैसे हमारे देश के नेताओं में बुद्धि नहीं है और दुर्भागे से ऐसे नेताओं को आप बार बार मंत्री बनाते रहते हैं मु मुझे बहुत तकलीफ हुई एक दिन अख़ार में ये पढ़कर कि आंधर प्रदेश के मुख्यमंत्री चंदरबाबू नाइडू ने कह दिया कि अमरीका द्वारा जो पाबंदी लगा दी गई है जापान द्वारा जो पाबंदी लगा दी गई है उसका बड़ा-बारी नु बमका परिक्षण करेगा उसको अमरीका से मिलने वाली आर्थिक सहायता बंद कर दी जाएगी तो हमारे देश में परिक्षण किया तो अमरीका की सरकार से मिलने वाली आर्थिक सहायता हमारे देश को बंद हो जाएगी तो कितनी आर्थिक सहायता देता है अमरीका हमको हमार हमारे देश के जो 40 लाख केंदर सरकार के करमचारी हैं, अगर उन सब की एक एक दिन की तंखा एकठी कर ली जाए, तो वो उतना ही पैसा है जितना अमरीका हमको एक साल में आर्थिक मदद देता। तो क्या हमारे देश के 40 लाख करमचारियों में इतनी भी राष्ट भक्ती नहीं है कि वो अपने एक एक दिन की तंखा दान करते हैं राष्ट के कोश के लिए, तो आपको जवाब मिलेगा कि है, इस्टेट बैंक ओफ बीकानेर और जैपुर के करमचारियों ने पहले ही बार म कोश में दान करेंगे, और जिस दिन मैंने ये खबर पढ़ी, उस दिन मैं पूना में था और उस दिन शाम को मेरा व्याख्यान था पूना में, जनता सहकारी बैंक है पूना में एक, तो उस दिन मेरा व्याख्यान उन्होंने आयोजित किया था, तो मैंने उस व्याख्यान म कि हम अपने एक एक दिन की सारी तंखा दान कर देंगे राष्ट के कोश्च में तो 40 लाख करमचारी अगर एक एक दिन की तंखा दान कर देंगे राष्ट के कोश्च में तो अमरीका द्वारा लगाई गई पावंदी का हमारे पाथ पूरा का पूरा इलाज है लेकिन इससे भी एक कदम आगे जाकर जो भारतिये लोग विदेश में रहते हैं जिनको हम non-resident Indians कहते हैं उन्होंने एक घोशना की है कि वो 15 अरब डॉलर दान करने जा रहे हैं भारत सरकार को तो ये 15 अरब डॉलर तो इतना पैसा होता है कि 5-6 साल तक अमरीका हमको मदद दे या ना दे बाल में जाए अमरीका चूले में जाए हम हमारा काम कर सकते हैं और अभी तो मैंने इसमें उनकी गिंती ही नहीं की है हमारे देश में एक करोड लोग income tax देते हैं तो ये एक करोड लोग अगर इस साल मदद दे या ना दे हम हमारा काम अच्छे से करेंगे इसके विपरीत एक अच्छा काम हो गया है तो पूरे देश में एक लहर चल गई है हरादमी कहता है बहुत अच्छा हुआ है और ये जो लहर चल गई है मैं देख रहा हूं कि लोगों के चहरे पर पर चमक आ गई है, ये कहते हुए कि बहुत अच्छा हुए, माने उनका स्वाविमान जागरत हुआ है, और आप समझ लीजिए, आधारन आदमी का जब इतना स्वाविमान जागरत हुआ है, तो हमारे देश के सेनिकों का स्वाविमान कितना बढ़ा होगा, जो सेनाओं पर द करूं इस देश के लिए, वो कभी पहले नहीं पूछता था मुझसे कि मैं क्या करूं इस देश के, जब अमरीका ने आर्थिक पावंदी लगाई है, जापान ने आर्थिक पावंदी लगाई है, तो हर आदमी कहता है, बोलो मैं क्या करूं इस देश की, तो हर आदमी को भाती धर्म भेद संप्रवाइ भूलकर अभी राष्ट की बात कर रहा है अभी मुझे एक मुसल्मान भाई मिला पूना में मेरा व्याक्षान सुनने के बाद उसने नकी किया उस वो कहने लगा राजी भाई मैंने फैसला किया है कि अमरीका की सिटी बैंक में मेरा पैसा जमा ह है वो सब में निकाल लूँगा और मुझे सिटी बैंक नहीं चाहिए पूना में एक लहर चली है दस वारे व्याक्षान इस बीच मेरे हुए तो पूना में लहर ये चली है कि बहुत सारे लोगों ने अपने सिटी बैंक के कार्ड सरेंडर कर दिये जब वो लोग मुझसे पूछते हैं कि राजी भाई हम क्या करें तो मैंने उनको बताया कि अमरीकी दे बैंक को करें करे। तो मैं आपको बताओं कि पूना में अब तक 30 लोगों ने अपने कार्ड मेरे सामने फाड़े हैं आँकों के, कि हम ये नहीं करेंगे, और एक मुसल्मान भाई मिला, उसका एक करोल रुपई से ज्यादा जमा था सिटी बैंक में, उसने का मैंने सिट्टी लिखी है, कि मेरा व पूरे देश के लिए खड़े हो गए हैं, ऐसा समय कभी-कभी किसी देश के इतिहास में आता है, और मैं मानता हूं कि ये बहुत एतिहास एक समय है, तारे देश को एक साथ रास्ट transluc के लिए खड़ा करने का एक सूत्र मिल गया है, और मैं मानता हूं कि ये बहुत अچ्छी बात हुई है, ये बहुत प्रसन्नता की बात है, सारे वैग्यानिक इस बात के लिए बढ़ाई के पात रहें, कि उन्होंने पांच इतने सफल आनविक परिक्षण किये, कि अमरीका को कानो कान खबर भी नहीं हुई, कि क्या हो गया हमारे, अमरीका के दो-दो सेटलाइट हैं ह हमारे देश में जासूसी करने के लिए, और उनके हजारों CIA के एजेंट चप्पे-चप्पे पर बिचे हुए हैं, लेकिन हमारे वैग्यानिकों की चतुराई देखिए कि अमरीका को पता भी नहीं चला, और पांचों के पांचों परिक्षण हो गए, अमरीका को पता क्या उनके सैटलाइट ने यहां से खबर बेजी थी वाशिंग अटन, कि पोखरन में धर्थी कंप हो गया है, तो अमरीकी वैग्यानिकों ने जब वो खबर पढ़ी सैटलाइट की, कि पोखरन में धर्थी कंप हो गया है, तो अमरीकी वैग्यानिक चादर तान के सो गए, कि चल और पहली बार अमरीका के किसी राश्रपती ने अपनी C.I.A. की एजनसी को सरे आम दांट तिलाई है लतारा है कि आपके ऊपर हम अर्मो डॉलर खर्च करते हैं और आप इतनी सी जानकारी नहीं दे पाए कि भारत सरकार क्या करने जा रही है भारत के वैग्जानिक क्या करने जा रहा है तो अमरीका के पेट में सबसे बड़ा दर्द ये है कि बिना अमरीका की जानकारी के भारत के वेग्यानिकों ने ये कैसे कर लिया माने ये है कि अगर हम उनकों बता के करते तो शायद उनके पेट में दर्द नहीं होता एक दूसरी तकलीफ और है अमरीका से, दूसरी तकलीफ क्या है, कि हमने ये जो पांचों के पांचों परीक्षण किये, उनमें से तीन परीक्षण हाइडरोजन बम बनाने वाले हैं, दो परीक्षण एटम बम बनाने वाले हैं, और आप जानते हैं कि हाइडरोजन बम एटम तो अमरीका को अब इस बात की चिंता हो गई है कि भारत के वैग्यानिक हाइडोजन बंबी बना सकते हैं, एटोमिक बंबी बना सकते हैं, और अगर भारत के वैग्यानिक ये खुद बना लेंगे, तो कभी अमरीका से खरीदने नहीं आएंगे, और अब अमरीका से हम खरीदन किये हैं और उसके बाद जो गोशनाएं की हैं वो यह है कि भारत के वैग्यानिक एक करोड रुपए में एक बम बना सकते हैं अमरीका में यही बम करोडों डॉलर में बनता है हाँ जो हम सिर्फ एक करोडों डॉलर में बना सकते हैं तो जो करोडों डॉलर में उनके हां बनता ह वो हम एक करोर उपर में बना सकते हैं तो अमरीका को तकलीफ ये हो रही है कि अगर भारत के वैग्यानिकों ने बना कर इसको बेचना चालू कर दिया तो अमरीका की तो दुकान बंद हो जाएगी क्योंकि बहुत सफ्ता है और क्वालिटी में बहुत अच्छा है इसलिए उनको तकलीफ हो रही है परना अमरीका के तकलीफ का कोई सेध्धांतिक आधार नहीं है जब अमरीकी सरकार में खुद एक हजार से जादा आनविक परिक्षन की और एक बात और बता दू मैं कि बारत के वेग्ञानिकों ने ये पाँचों के पाँचों परिक्षन शान्ति पूर्वट किये हैं जब कि अमरीका ने अपने दो आनविक परिक्षन लोगों के उपर किये थे पहला किया था 6 एगस तुनिस तो पैटालिस को हीरोशिमा में और दूसरा किया था 9 अगस्ट 1945 को नागा साकी लिए तो हिरोशिमा और नागा साकी के ऊपर अमरीका ने अपने पहले दो आनविक बम गिराए थे जिसका नतीजा ये निकला कि साड़े छे लाख जापानी तड़ब तड़ब के मर गए होती तो अमरीका के वेग्यानिकों ने तो अपने आनविक परिक्षण ही किये लोगों की जान लेकर हमारे वेग्यानिकों ने आनविक परिक्षण किये हैं जमीन के अंदर दोनों में बड़ा भारी फरक है हम आज भी शानति प्रिय देश हैं किसी की जान नहीं लेना चाहते अमरीका हमेशा से दूसरों की जान पर ही खेलता रहा है और इस अमरीका ने ये जो दो परिक्षण किये थे 1945 में उसके बाद अमरीका ने बंद नहीं किया सबसे बड़ा सौदागर है अमरीका की जो अर्थव्यवस्था चलती है उसका दो त्यहाई हिस्सा हत्यारों की बिक्री से आता है दुनिया में जब भी कहीं युद्ध होता है अमरीका के ही हत्यार बिक्षण 1945 के बाद दुनिया में 325 युद्ध हो चुके हैं फिर्दर लेंड में नहीं होगा यह जितने अमीर देश हैं नोंने सबने नक्की किया फैसला किया है कि हम कभी युद्ध नहीं लड़ेंगे और कभी किसी दूसरे देश पर आक्रमन नहीं करेंगे लेकिन यही देश हैं जो सबसे ज़्यार बनाते हैं और दुनिया वर्मे बेज्टे है तो इनकी नीती क्या है इनका अफली चेहरा क्या है इनका अफली चेहरा है कि खुद युद्ध नहीं लड़ेंगे और अपनी आदमी अपनी सेनाओं को नहीं मारेंगे तो बारे देशों ने 1945 के बाद कभी युद्ध नहीं लड़ा लेकिन उसके बाद दुनिया में 325 युद्ध हुए हैं, तब गरीब देशों की जमीन पर हुए हैं, भारत पाकिस्तान के बीच में हुआ है, दो बार तो हुई चुका, तीसरी बार भी हुआ था चोटा था, भा में अर्बों डॉलर के हतियार अमरीका ने बेचे हैं, आज भी अमरीका की वही पॉलिसी है, कि दुनिया में जहां भी युद्ध होंगे, हतियार उनके बिकेंगे, अब हतियार उनके नहीं बिक पाएंगे, दूसरा देश भी बेच पकता है, इसलिए उनको ये तकलीफ सब ज़्यादा है, और इसके विपरित में एक दूसरी बात आप से कहना चाहते है, कि अमरीका ने ये जो पाबंदी लगाई है, उसके पीछे, हमारे हैं हिंडी में एक कहावत है, अगर आप उसको समझ सकें, तो मैं आप से कहूँगा, हिंडी में एक कहावत होती है, उसमें हम कहते हैं सौ सो चुहे खाए बिल्ली हज को चली माने पहले सौ चुहे खा लेती है फिर बिल्ली कहती है हज की आतना कराएं पवित्र हो जाएं वैसे ही अमरीका की आलत दुनिया बर के करोड़ों लोगों को मार दिया बंग गिरा-गिरा के परीक्षन करकर के अब वो अमरीका कह रहा है कि भारत सरकार को यह नहीं करना चोई है और क्या कह रहा है इस से पूरी दुनिया में शांती को खत्रा पैदा हो जाएगा सारी दुनिया इस बात को जानती है कि भारत 5000 साल से शांति प्रिय देश है और पिछले 5000 साल से हमारे शूरुवी राजा होते थे हमारे देश का एक सबसे ताकतवर राजा था समराठ अशोग लेकिन कभी नहीं गया दूसरे देश पर आक्रमन करना है अबराध अशोग ने अपने बेटे बेटियों को दूसरे देश में भेजा था धर्म का प्रचार करने के लिए ना की कभी आक तो इतिहास इस बात का गवाह है कि भारत कभी किसी दूसरे देश पर आक्रमन करने के लिए गया नहीं लेकिन हमारे उपर बाहर से हजारों आक्रमन हुए थर्ड सेंचुरी बीसी से लेकर तीसरी शताफदी ईसा पूर्व से लेकर जब सिकंदर का आक्रमन हुआ था हमारे और उस आक्रमन में हमको नुकसान भी बहत उठाना पड़ा है हिंदी-चीनी भाई-भाई करते थे पंडितनेहरु यह हुआ कि चीन हमारी 72टबर मील जमील ले गया है इंदी-चीनी भाई-भाई करते थे और जब चीन में आक्रमन किया था हमारे नौर्फ इस्ट में तो र तो जानते क्या हुआ था अरुनाचल प्रदेश के लोगों ने चीनी सेनिकों का मुकावला किया था लाठी और डंडों के चीन ने 47 अनुबं बनाए हैं वो हमारी चाती पर बैठा है 72,000 वर्गमील जमीन लेकर जब ये चीन की दुरगतना हो गई थी हिंदी चीनी भाई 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 और जमीन चली गई चीन के कबजे में तो रामवनों और लोहिया ने एक दिन पंडित नहरू से ये प्रश्न पूछा थ कि तुम इंदी चीनी भाई भाई करते रहे और देश की जमीन चली गई चीन के कबजे में तो एक दिन पंडित नहरू ने पार्लेमेंट में इसका जवाब दिया क्या जवाब दिया सुनी है जड़ाओ उन्होंने कहा कि ये जो 72,000 वर्गमील जमीन हमारी चली गई चीन के क उखता है तो उस जमीन पर घास का एक भी चुकड़ा नहीं उखता था इसलिए तुमने दे दिया चीन को तो अपना सिर काटके दे दो चीन को क्योंकि ये भी बेकार है इस पर भी एक भी चुनका नहीं उखता है तो पंडित नहरू के मूह से कोई जवाब नहीं निकला था पारे तो वो चीन आज भी हमारे लिए खत्रा बनकर बैठा हुआ और वैसी परिस्तिती में अगर हम हमारे देश के सहनिकों का मनोबल उचा करने के लिए ये ना करें तो फिर क्या करें हमारे पास कोई दूसरा राश्तान नहीं और पाकिस्तान भी बैठा है गौरी का परिक अग्षण हुआ था या तो उसके अगले दिन हो जाना चाहिए लेकिन कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम रही होगी जिसके कारण थोड़ा सा समय लगा और इसके एक और आगे की बात में आपके करना चाहता हूं कि हमने कभी किसी दूतरे देश पर आकर्मन नहीं किया हमेशा ह अगर आखर देखेगा तो हमारी अपनी नीती है हमेशा रही है आगे भी रहे तो हिंदुस्तान की उसी नीती का अनुसरन करने के लिए ये किया गया है तब इसमें एक आखरी बात और जुनती कि अब अमरीका ने पाबंदी लगा दी है हमारे सारे सरक सही होते हुए भी उन्होंने हमारे उपर पाबंदी लगाई है तो ये अमरीका ने हमारा अपमान किया है ये पाबंदी नहीं है ये भारत का अपमान किया है और इस अपमान का बदला लेना हर भारतिय नागरिक का राश्ट्र धर्म है तो आप पूछेंगे राजी भाई अमरीका द्वारा भारत के किये गए अपमान का बदला हम कैसे लें तो मैं आपको एक रास्ता बताने आया हूँ कि अमरीका ने ये जो हमारा राष्ट्री अपमान किया है पाबंदी लगा के इसका बदला लेने का हमारे पास एक तरीका है वो तरीका ये है कि जिस अमरीका ने हमारे ऊपर आर्थिक पाबंदी लगाई है उस अमरीका के ऊपर हम आर्थिक पाबंदी लगाएं तो आप पूछेंगे वो कैसे तो उसका रास्ता बहुत आसान हम सब मिलकर अमरीका के ऊपर आर्थिक पाबंदी लगा सकते हैं अमरीका की एक-एक कंपनी को भारत से भगा देंगे उनके ऊपर आर्थिक पाबंदी लगाने का सबसे अच्छा तरीका है तो एक-एक अमरीका की कंपनी को भारत से भगाना होगा अपने राश्टर के अफमान का बदला लेने के लिए तो आप पूछेंगे वो कैसे होगा उसका तरीका और आसान है आप सब आज जब यहां से उठकर जाएंगे तो एक संकल्प लेकर जाएंगे मैं मेरे व्याठ्चान के अंत में एक मिनट का एक संकल्प कराऊंगा आप सबको बिना संकल्प लिए आज कोई नहीं जाएगा कि हम अपने जीवन में किसी भी अमरीकी कंपनी का सामान इस्तेमाल नहीं करेंगे किसी भी इस्तेमाल तो सबसे पहले क्या करना होगा सबसे पहले पेपसी कोला का वहिशकार करिए ये अमरीका की ऐसी कमपनी है जिसको मैं सबसे बदमाश कमपनी मानता हूँ सबसे बेईमाश तो पेपसी कोला का वहिशकार करिए ये अमरीकी कमपनी है और कोका कोला का भी वहिशकार करिए क्योंकि ये भी अमरीकी हो गया पहले हमारे देश का था पारले का था अब वो पारले कंपनी कोका कोला में घुस गई कोका कोला ने उसको खरीद लिया तो अब अगर आप थमसब पीते हैं लिमका पीते हैं सिट्रा पीते हैं तो भी आपका पैसा अमरीका ही जाता है इसलिए हम पेपसी नहीं पीएंगे कोका कोला पीएंगे नहीं थमसब पीएंगे नहीं लिमका पीएंगे नहीं सिट्रा पीएंगे नहीं कुछ भी नहीं पीए तो कोई किसी को अपनी किड्नी दान नहीं करता क्योंकि अमरीका का समाज नितान तुस्त्वारती समाज है उनके लिए डॉलर भगवान है बाकी कोई चीज नहीं है बाप बेटे को दान नहीं करता बेटा बाप को दान नहीं करता मरते हैं फिर लोग वहां किड्नी बरबाद क पर कि क्या होता है, वहां के अखवारों में बड़े बड़े जाहरात छपते हैं और उन जाहरातों में कहा जाता है कि कोई किड्नी दान करे उसको पांच लाग देंगे, इतना देंगे, तो फिर हमारे यहां कुछ हैसे नालाइक डॉक्टर पैदा हो गए हैं जो यहां के तो चूंकि अबरेका में किड्णी बहुत बरबाद होती है और किड्नी बरबाद होने का सब से बड़ा कारण है पेप्सी कोला, कोका कोला, सौफ डरिंग तो आप मत करिए अपनी दोनों किड्णी बरबाद और बगवान की दी गई अगर दो किड्निया आपकी बरबाद हो गई तो आपको उतनी ही तकलीफ होगी जितनी तकलीफ हमारे पूर प्रदान मंत्री शरी विश्चुनात प्रताप की उनको हो रही है उनकी दोनों किड्निया फेल हो गई और आजकल लंदन में 24 गंटा जिन्दा रहने के लिए उनको 8 गंटे डाइलेसिस पे रहना पड़ता और 8 गंटे कोई आदमी अगर डाइलेसिस पे पड़ा हुआ है आप उसको अगर देख लेंगे तो आपका दिल कांप जाएगा कितनी तकलिफ होती है इसलिए मत पीजिए पेपसी कोका कोला समस्थ ले और इसलिए भी मत पीजिए के हमारे देश के दो लाख गाओं में पीने का पानी नहीं है आजादी के पचास साल होगा आजादी के पचास साल के बाद इस देश के दो लाख गाओं में पीने का पानी नहीं है करोड़ा लोग पीने के पानी से प्यासे है यवतमाल मैं नय भी गया था व्याक्षान देने उस जिस दिन मेरा व्याक्षानता है उती दिन यवतमाल का एक नौजवान 25 साल की عमर का पानी ना मिलने के कारण प्यासा मर गया तरफ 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 तो अकवार में जब खबर चपी तो मैंने अकवार के समवाद दाता से पूछा था कि ये खबर तो आपको पता चल गई इसलिए छप गई ऐसे तो हमारे देश के दूर के गाउं में आदिवासी गाउं में कितने लोग मरते होंगे पता ही नहीं चलता हमको तो हमारे देश के करोड़ों लोगों को पीने का पानी नहीं है दो लाक गाउं में पीने का पानी नहीं है वैसी इस सिती में कदम और आगे की बात करना चाहता हूँ आपके, कि ऐसे सभी सामाजिक कारिक्रमों में आप जाएंगे नहीं, जहां पेपसी कोला बटेगा या कोका कोला बटेगा, अगर किसी की शादी हो रही है, किसी का ब्याह हो रहा है, किसी की बरात जा रही है, और उसमें अगर पेपसी कोका कोला बांट रहा है कोका कोला बांट तो हो सकता है उनको भी थोड़ी सद बुद्धी आए और वो पैपसी की जगे नारियल का पानी बटवाए या गन्ने का रस बटवाए या दही की लस्ती बटवाए या दही की चाच बटवाए तो हम नहीं पिएंगे किसी को पिलाए बंद करो नहीं तो पैपसी बेचने वाले कोका कोला बेचने वाले भाई के घर के पास जाईए और उसकी दीवार पर काले रंग से लिग दीजे कि ये अमरीकी एजेंट है व्यापार करिए धंदा करिए लेकिन ऐसा व्यापार और ऐसा धंदा मत करिए जिसका पैसा अमरीका जाए और हमारे दुश्मन के साथ हमारी लड़ाई को कमजोर था तो मुझे लगता है कि शायद ऐसे व्यापारियों को भी थोड़ा सा जोश आएगा हिम्मत आएगी और वो पैपसी कोला की एजनसी छोड़ेंगे कोका कोला की एजनसी छोड़ेंगे और ये हो रहा है पूना में दक्षणी पूना का जो सबसे बड़ा पैपसी कोला का डिस्रिब्यूटर था उसने मेरे व्याख्यान में जाहिर में घोचना की थी आकर मंजपट कि आज के बाद मैं पैप्सी कोला की एजन्सी तोड़ दूँगा और उसने धंदा बंद करती पुना में एक व्यापारी भाई है जो प्रति दिन चारलाक रुपए का परदेशी माल बेचता था अपनी दुकान पर उसने घोचना की कि मैं दुकान बंद कर दूँगा लेकिन ये परदेशी माल नहीं बेचे लिए तो ऐसे देश में अभी भी व्यापारी जिंदा है जिनमें राश्ट बक्ती है देश बक्ती है उन व्यापारियों की राश्ट बक्ती और देश बक्ती को थोड़ा सा जागरफ करिए वो भी इस धंदे से बाहर आईंगे ऐसे ही मेरा आपसे दूसरा नगेदिए क्या आपके घर में एक और अमरीकी कमपनी का माल सबसे जादा आता है उसका नाम है कॉल गेट पामो लिव इसका टूथ पेस आपके घर में आता है इसका साबून आपके घर में आता है इसकी शेविंग क्रीम आपके घर में तो ये सब मत खरीदी तो call gate नहीं खरीदेंगे आप तो आप पूछेंगे राजी भाई क्लोज़अप खरीद लए ख्लोज़अप भी मत खरीड़ेंगे वह भी परदेशी प्रदेशी कंपनी तो call gate नहीं, close up नहीं, फॉराहंस नहीं फारहंस नहीं, पेप्सोडेंट नहीं बैचता था उस कंपनी से तो वह भाई मेरे व्याख्यान में आया और मेरे बाजू में आके बैठ गया कुरसी पर मुझे मालूम नहीं था कि ये करता चाहिए तो एक आदमी ने आके कान में मेरे का राजी बाई आपके बगल में जो बैठा है ये वही आदमी है जो प्रेप्स कंपनी को माल बना के दे सकता है तो तू अपने नाम से क्यों नहीं बेचता है तो उसने का आज तक मैंने कभी सोचा ही नहीं तो मैंने का आप सोचने के लिए रास्ता खुल गया तो मैंने उससे एक और बात पूछी कि भाई जरा ये बता कि जो तू प्रेप्सुडेंट ब और क्या बेवकूफी हमारे लोग करते हैं सबेरे ही सबेरे उठते हैं और शीशे में देखकर तूथफेस रगड़ते हैं अपने भूले मने अपनी बेवकूफी देख रहे हैं सीशे में यहां से सफेज सफेज निकलता यहां से सफेज सफेज निकलता पूरा मू गंदा हो ups जाता है तो बिरश ही तो बाहर निकालता तो मैं आपसे ये पूछने आया हूँ जब भी आपके दानस में कोई छीज आती है काते काते तो बताई ये होता हुआ है घृति का रहा है आपके दानस में पान आप देखेंगे आपकी जीव है ना, बार-बार लगातार उसको निकालने की कोशिश करेंब और उसी जगे estrike करती रहेगी जहां कुछ फस गया है और जितनी दिर वो फस रहेगा अब तक वो शानती से नहीं बैठेगी चलता ही रहेगा काम, चलता ही रहेगा और उतनी देर आपको भयंकर टेंशन रहेगा और जैसे ही वो आपके दात से निकल जाएगा आप एकदम रिलेक्स पीलिंग करेंगे इसका मतलब क्या है दातों में छिपे हुए अनकड़ों को बाहर निकालने का काम जीब करती है टूथब्रश नहीं करता इसलिए टूथब्रश करने की कोई जरूरत है और हमारे याँ टेलिवीजन पर विग्यापन आता एक कंपनी कहती है हमारा टूथब्रश बहुत मुलाइम है दूसरी कंपनी कहती है उससे ज़्यादा मुलाइम हमारा तीसरी बताती है कि देखो कितना दब जाता, चौती बताती है देखो कैसे मुल जाता, अरे ये सब बेवकूफी है, नीम के दात उनको चवाईए, जो क्वालिटी का टूथ बरश बनता है, वो कोई कमपनी नहीं दे सकती बनाके, ऐसी मेरा आप से एक और निवेदन, कि अभी मुझे इस देश में ऐसे लोगों की दरूरत है, जो संकल्प ले सकें देश के लिए, क्योंकि ये जो समय आज इस देश के सामने है, ये बहुत अच्छा समय है, हम थोड़े थोड़े भी संकल्प लेंगे अगर इस देश के लिए, तो बहुत बड़ा काम हम कर सकते हैं, तो आत्म शक्ति मजबूत अगर करनी है तो उसका एक तरीका मैं आपको बता सकता हूँ कि आप व्यसन करना बंद कर दीजे अगर आप शराप पीते हैं तो शराप छोड़ दीजे बियुली सिगरेट पीते हैं तो बियुली सिगरेट छोड़ दीजे पान पराग, तंबाकू, गुटका, मावा खाते हैं तो वो सब छोड़ दीजी क्योंकि व्यसन करने से आदमी की आत्मा कमजोर होती है और आदमी संकल्प हीन हो जाता है शरीर का नुकसान होता है वो तो एक बाजू में है व्यसन करने से शरीर का कितना नुकसान होता है वो आप सब जानते है कैंसर हो जाता है क्यूबर कलोसिस हो सकता है पचास तरे की बीमारियां हो जाएंगी लेकिन शरीर से जादा आत्मा का नुकसान होता है और आदमी संकल्प हीन हो जाता है कमजोर हो जाता, तो मेरा आप से निवेदन है कि व्यतन छोड़ दीजे, क्योंकि आज इस देश को संकल्प वान लोगों की जरूरत है, देश के लिए व्यतन छोड़िए, तो क्या फाइदा होगा, अगर हमारे देश के नौजवान ये गुटका खाना बंद कर दें, पानपर करोड का गुटका, हमारे कुछ लोग खा जाते हैं, इतने पैसे का तो जानवर भोजन भी नहीं सरके, तो ये पाँच हजार करोड का अगर घुटका खाना बंद कर दें, हमारे नौजवान, एक साल अगर गुटका ना विके, पाँच हजार करोड की बचत हो, तो क्या हो सक जानते हैं, यह 5,000 करोल रुपया हम गुटका नहीं खाएंगे अगर देश के लिए बचा लें और इसी पैसे को हम NST में डाल दें, National Savings Certificate में, तो यह 5 साल के अंदर दो गुना हो जाएगा, तो 5,000 करोल रुपया 10,000 करोल हो जाएगा, 10 साल के अंदर यह 20,000 करोल हो जाएग 20 साल के अंदर यह 30,000 करोल हो जाएगा, 25 साल के अंदर यह 1,60,000 करोल हो जाएगा, और 35 साल के अंदर यह 6,40,000 करोल हो जाएगा, जानते हैं यह कितना पैसा है, पूरे हिंदुस्तान का सारा विदेशी कर्ज चुका देगे हैं, तो क्या इतना नहीं हो सकता, कि इस देश के नौजवान गुटका नहीं खाएं मानक चंद नहीं खाएं पान पराग नहीं खाएं और हम सारा विदेशी करज चुका दें और एक साल हम नहीं खाएंगे तो पहती साल में विदेशी करज चुक जाएगा हम हमेशा के लिए खाना बंद कर दें तो शायद एक दो साल में ही व व्यसन है जो रोज हम करते हैं चाय और कॉफी का मुझे आपके जीवन से ये संकल्ब चाहिए कि आप हमेशा स्वदेशी ही इस्तेमाल करेंगे कभी भी परदेशी माल इस्तेमाल नहीं करेंगे और एक आखरी निवेदन मुझे आप करना है कि आपके घर में हमेशा स्वदेशी आए कभी भी परदेशी माल ना आए इसके लिए एक छोटा सा काम और करिए अपने घर का टेलिविजन बंद कर दी अभी एक दुरगटना हुई पूना में मैं जाहिर व्याख्यान कर रहा था उसमें एक डॉक्टर भाई मेरे पास आया और उसने का राजी भाई पूना शहर में एक लड़की है बारेश की जी हॉरर शो देखकर पागल हो गई है और हॉस्पिटल में है का चंद्रपुर में अभी एक दुरगटना हुई मैं चंद्रपुर गया था व्याख्यान करने तो एक मजदूर भाई आया मंच पर रोता लेने के लिए और मैंने टेलीवीजन लिया नहीं क्योंकि मेरे पास पैसा नहीं तो वो क्या करता था पडोसी के घर में जाके टीवी देखता था एक दिन मुझे लगा तो मैंने बैंक से करजा लेके टीवी ले लिया तो मैंने का फिर क्या हुआ क्या लगा मेरा बच्चा जो उसके दोनों पैर टूट गए डॉक्टर के पास लेग डॉक्टर ने कहा कि अभी हड़ी तो टूटी उसके साथ पैरलिसिस भी हो गया और दोनों पैर उसके हमेशा के लिए बेकार तो उस मजदूर ने कहा कि मैंने तो जो करजा लेके टीवी खरीदा उसने तो मेरे घर का सब्क्या नाश कर दिया क्योंकि एक ही बेटा था उसके पास 11 साल का वो भी चला गया था तीवी देखने का कि पूरा असर होता है बच्चों हमदाबाद में एक साथ साथ बच्ची ने पिछले साल एक देड़ साल की अपने भाई को वाशिंग मशीन में डाल दिया दुलने के लिए क्योंकि उसका जो भाई था वो काले रंका था और उस बच्ची को ऐसा लगता था कि वाशिंग मशीन में हर चीज साफ हो जाती तो उस बच्ची ने डाल दिया अपना भाई वाशिंग में एक शहर है लखनव, वहाँ क्या हुआ, एक साड़े-चार साल का बच्चा था, रोज चित्रहार देखता था, ATN पर जुआ था, और उसमें एडवर्टिस्मेंट बहुत आते हैं, तो क्या देखता था, वह बच्चा एक एडवर्टिस्मेंट आता था, थमसप का विग्यापन, जिसमें एक लड़का, पैर में रस्ती बांद कर उल्टा खूदता था, और एक थमसप सी बोतल लेकिया था, तो एक दिन वो साड़े चार साल के बच्चे ने अपने पैर में रस्ती बांदी, छट पर से कूद गया, सड़क पे गिरा, सिर फटा और मर गया, अब उसमें बच्चे का क्या कर दो है, विग्यापनी ऐसे दिखाए जा रहे हैं, जिसको बच्चे देखेंगे, सुनेंगे, फिर फॉलो करेंगे, और हमारे देश में आज तक एक भी ऐसा कानून नहीं है, जो टेलिवीजन पर इस तरह के विग्यापनों की रोक लगाए, इसलिए मेरा आप से निवेदन है कि जितनी जल्दी हो टेलिवीजन बन कर दी, आना हो कि जो दुरगटनाए लंदन में हो रह सेक्स के चक्कर में बरबाद हो रहे हैं, दिल्ली में मेरा एक दोस्त है, जो एक प्राइवेट क्लिनिक चलाता है, वो और उसकी पत्नी दोनों डॉक्तर हैं, प्रति दिन वो 25-30 लड़कियों के गरभपात कराते हैं, अबोर्शन कराते हैं, तो मैंने एक दिन पूछा कि त सेक्ड़ों क्लिनिक होंगे, उन्होंने कहा हैं, हमारे देश में हर साल लाखों नहीं बलकि करोड़ों बेहनों के गरभपात होते हैं, 14 साल की उमर में, 15 साल की उमर में, 16 साल की उमर में, 19 साल की उमर में, 20 साल की उमर में, तो ये दुराचार आ कहां से रहा है, और ये बच अगर आपके बच्चों का चरित्र खलास हो गया तो आपका माबाप होना बेकार। चलते चलते एक आखरी बात और कह रहा हूँ कि इस टेलिविजन के माध्यम से अमरीकी कमपनियों का सबसे ज़्यादा जाहिरात करने वाला इस समय अगर कोई व्यक्ति है तो उसका नाम है सचिन तेंदुलकर सबसे ज़्यादा पेपसी कोला का जाहिरात करता है सबसे ज़्यादा कोका कोला का जाहिरात करता है अभी एक अमरीकी कमपनी है एडिडा उसके साथ सचिन तेंदुलकर में समझोता किया है एक करोड रुपिया वो लेगा साल भर में और एडिडास का जूता बिकवाएगा मान सारी अमरीकी कमपनियों का भारत में धंदा बलाने का काम सचिन तेंदुलकर कर रहा है और हम अमरीकी कमपनियों के खिलाफ अभियान चला रहे हैं तो मेरा आपसे एक निवेदन है कि इस गाउं से हजारों की संख्या में सचिन तेंदुलकर को चिट्थी बेगी और उसको ये लिखिए कि हम पूरे देश में अमरीकी कमपनियों के खिलाफ बहिशकार का अभियान चला रहे हैं अमरीका ने राश्ट का अफमान किया है, हमारे देश पर पाबंदी लगाई है हम तुम से निवेधन करना चाहते हैं कि तुम इन अमरीकी कमपनियों का जाहिराच करना बंद करो तो सकता है उसको भी राश्ट भक्ती पैदा हो और उस चित्थी में दूसरी बात और लिखिए है कि तुमको कितना पैसा चाहिए पैसे की कमी नहीं है उसके पाइटी और करोनों रुपई की समपत्ती है दस फीडियां बैट कर का सकती है फिर किस मात का लालच पैसे का तो उससे कहिए कि तुमको पैसे का इतना लालच क्यों है और देश से बड़ा कुछ भी नहीं होता है राश्व के सम्मान से बड़ी कोई भी चीज नहीं और उसको लिखो कि हम तुम से विनम्रता से कह रहे हैं कि तुम ये धंदा छोड़ दो परदेशी कंपोनियों का जाहिराथ करना नहीं तो हम तुमको भी अमरीका का एजेंट कोशित करेंगे अगर तब तुमको इस समाज में रहना मुश्किल हो जाएगा और भारती समाज में तुमारा भहिशकार किया तो दुनिया में कहीं भी तुमको इतनी इज़द मिलने वाली नहीं है यहां से बात कर अगर वो अमरीका भी चला गया तो अमरीका में उसको कोई नहीं पूछेगा दो कोडी में क्योंकि अमरीका में क्रिकट खेलने वालों का कोई सम्मान नहीं करता सत्यानाश कर रहा है क्रिकट का खेल कि हम बैठ जाते हैं टेलीवीजन खोल कर जब कहीं मैच होता और परेशान होते हैं किस बात के लिए बीस बाल में 25 रन बनाने हैं तो 20 बॉल में 25 रन बनाने हैं वो मरें जाएं बार में चूले में हमसे क्या लेना देना है हम कहाएं कि अब भी पी हाई कर रहा हैं लो कर रहें मैं चल रहा बीस बॉल में 25 रन बनाने हैं हम उचलते हैं TV के सामझ और उसी समय अगर कोई आउट हो गया तो इतना depression आता है जैसे घर का कोई आदमी मर गया अपने माबाप मर जाएं तो भी इतना दुख नहीं होता कि इंडिया की टीम आर गई हारे जीते हैं उससे क्या लेना देना खेल है तो खेल में तो हार जीत होती रहती है लेकिन अब cricket खेल नहीं है एक बहुत बड़ा सट्टा है एक बहुत बड़ा धंदा और अब cricket सट्टे के लिए खेला जाता है धंदे के लिए खेला जाता राश्ट्र के सामने इतने गंभीर प्रशन है और इतनी गंभीर चनोतियां खड़ी होई है और हम रास्ट्रिय प्रश्णों पर चिंतन नहीं करें